आपको कर देना है यहाँ पे डिलीट अकाउंट पे क्लिक। जैसे आप डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है आपका इंस्टाग्राम अकाउंट सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगा।
दोस्तों, अगर आप भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए बंद करना चाहते हो, हमेशा हमेशा के लिए उसे डिलीट करना चाहते हो, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट से देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि हम इंस्टाग्राम के नए अपडेट के बाद इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए परमानेंटली डिलीट कैसे करते हैं। तो आइए चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जब भी आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट करने जाओगे तो इंस्टाग्राम अकाउंट डिलीट होगा ही नहीं, क्योंकि इंस्टाग्राम ने नए नए फीचर्स को अपडेट कर रखा है। क्योंकि आप पुराना तरीका को अपना के, पुराना तरीका को फॉलो करके आप इंस्टाग्राम का अकाउंट डिलीट करने जाओगे तो वहाँ पे आपका अकाउंट जो है वो डिलीट होगा ही नहीं, वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आपको शो होगा। तो अगर आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए बंद करना है तो इस वीडियो को आपको पूरे कंटिन्यू वॉच करना है स्टेप बाय स्टेप, ताकि आपका इंस्टाग्राम अकाउंट सक्सेसफुली डिलीट हो जाए। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, बस प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, ठीक है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है, ताकि आपको इंस्टाग्राम पे फीचर्स मिल जाए, एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाए, जो भी फीचर्स नए नए अपडेट हुआ है इंस्टाग्राम पे वो फीचर्स आपको मिल जाए, ठीक है। तो आइए चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाना, ताकि इससे रिलेटेड हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। तो आइए चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन की ओर।
तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट करने के लिए, हमेशा हमेशा के लिए बंद करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है। तो इंस्टाग्राम मेरे फ़ोन में ऑलरेडी अपडेट है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। इंस्टाग्राम को ओपन करने के बाद आप इंस्टाग्राम के होम पेज में आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा प्रोफाइल का नीचे में, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। जैसे आप प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप इंस्टाग्राम के प्रोफाइल में आ जाएंगे और यहाँ पे आपको टॉप पे एक ऑप्शन शो होगा थ्री लाइन का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टॉप पे एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट सेंटर का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अकाउंट सेंटर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे इंस्टाग्राम का अकाउंट शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनल डिटेल्स का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप पर्सनल डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको क्लिक करना है डीएक्टिवेशन और डिलीशन के ऑप्शन पे।
और यहाँ पे आपको वो अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप डिलीट करना चाह रहे हो। तो यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम को सेलेक्ट करना है। इंस्टाग्राम को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक यहाँ पे इंस्टाग्राम अकाउंट को डीएक्टिवेट करने का और एक यहाँ पे इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए यानी कि बंद करने का। तो अगर आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को यहाँ पे कुछ समय के लिए हाइड करना चाह रहे हैं, लोगों से छुपाना चाह रहे हैं, तो आपको यहाँ पे डीएक्टिवेट अकाउंट करना है। अगर आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए लोगों के नज़र से बंद करना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पे डिलीट अकाउंट को सेलेक्ट करना है यहाँ पे और यहाँ पे आपको कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू कर दोगे तो आपको यहाँ पे एक रीजन सेलेक्ट करना है कि भाई आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट क्यों करना चाह रहे हो। तो आपको यहाँ पे कुछ भी एक रीजन सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे कर लेता हूँ प्राइवेसी कंसर्न्स को और यहाँ पे करके आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है फिर से यहाँ पे। जैसे आप कंटिन्यू करोगे तो आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम का पासवर्ड यहाँ पे मांगा जाएगा। तो आपके इंस्टाग्राम का जो भी पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे डालना है। अगर आपको इंस्टाग्राम का पासवर्ड याद नहीं है तो इससे पहले मैं वीडियो बना रखा हूँ, आप आई बटन पे जाके या वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके आपको इंस्टाग्राम पासवर्ड चेंज करने का या फॉरगेट करने का आपको वीडियो मिल जाएगा। वहाँ से आप बिल्कुल ईजिली इंस्टाग्राम का पासवर्ड रिकवर कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम का पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ। इंस्टाग्राम का पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से कंफर्मेशन के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको कर देना है यहाँ पे डिलीट अकाउंट पे क्लिक। जैसे आप डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है आपका इंस्टाग्राम अकाउंट सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगा। आप यहाँ पे डायरेक्टली इंस्टाग्राम से लॉग आउट हो जाएंगे। आप यहाँ पे लाइव प्रूफ खुद ही देख सकते हो। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से अगर आप भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना चाह रहे हो तो बिल्कुल आसानी से आप इस तरह से कर सकते हो। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में।